Yo what's up guys, welcome back once again. तो आज मैं एक रियल लेस्बियन स्टोरी लेके आई हूँ और ये कहानी हमें हमारे एक सब्सक्राइबर ने ही सेंड की है। और इस कहानी में सब कुछ रियल होगा, रियल नेम, रियल प्लेस, और सब कुछ रियल इसलिए होगा क्योंकि जिन्होंने ये स्टोरी सेंड की है उन्होंने मुझे बोला है कि आप सब कुछ सच बता सकते हो। तो या गाइस, वीडियो एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि इनकी स्टोरी जो है वो बहुत अमेजिंग, बहुत इंटरेस्टिंग और रोमांटिक भी है। और कहानी को आगे बढ़ाने से पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो कहानी शुरू करते हैं एक लड़की से जिसका नाम है aisha. aisha अभी उन्नीस साल की है और ये उड़ीसा की रहने वाली aisha एक कॉलेज स्टूडेंट है। aisha पहले पढ़ने में बहुत अच्छी थी, लेकिन जैसे ही इसे ऑनलाइन गेम्स के बारे में पता चला तब से इसका सारा ध्यान सिर्फ गेम्स खेलने में ही लगा रहता था और पढ़ाई से तो इसका बिल्कुल ध्यान ही हट चुका था। aisha को पहले ये ऑनलाइन गेम्स के बारे में नहीं पता था, लेकिन जैसे इसका एक दोस्त बना जिसका नाम था सत्या, सत्या के संगत में आने से इसको ऑनलाइन गेम्स के बारे में पता चला और ये भी उन सबसे एडिक्टेड हो गई। धीरे धीरे aisha इस लत को छोड़ देती है। वो कभी कभार ही खेलती है अपने दोस्त सत्या के साथ। एक दिन की बात है जब ऐसे ही aisha अपने दोस्त सत्या के साथ गेम खेल रही थी तभी एक रैंडम लड़की उसके साथ ज्वाइन हो जाती है। उस रैंडम लड़की के साथ एक और लड़का ज्वाइन हो जाता है जिसका नाम था अनुज। और शुरू शुरू में ये चारों बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल प्लेयर की तरह ही खेल रहे थे और फिर इनके बीच में दोस्ती हो जाती है। चारों एक दूसरे का नाम पूछते हैं और वो जो लड़की आई थी उसका नाम दिशा होता है। दिशा बताती है कि उसे भी ऑनलाइन गेम्स खेलना बहुत पसंद है और जब भी उसे खाली टाइम मिलता है वो ऑनलाइन गेम्स खेलने आ जाती है। अब चारों ऐसे ही जब भी मिलते वो चारों मिलके ही गेम खेला करते थे, लेकिन शुरू शुरू में तो इनके बीच सब नॉर्मल होता है, लेकिन कहीं ना कहीं अनुज दिशा को पसंद करने लगता है और अनुज को ऐसा लगता है कि जो सत्या है वो aisha से प्यार करता है। जो दिशा होती है, दिशा ये सोच लेती है कि aisha अनुज को पसंद करती है और ऐसे ही चारों के बीच में बहुत कन्फ्यूज़न हो जाता है। लेकिन सच तो ये है कि चारों में से कोई भी किसी को पसंद नहीं करता, सब एक दूसरे को सिर्फ दोस्त ही मानते हैं। और अब इन सबको साथ में गेम खेलते खेलते कुछ महीने बीत चुके थे और मैं आपको बता दूं कि aisha एक लेस्बियन थी, जिस वजह से उसे दिशा की वॉइस बहुत पसंद आने लगती है, वो दिशा को पसंद करने लगती है। एक दिन जब aisha ऐसे ही गेम खेलने आती है तो फिर दिशा भी आ जाती है और उस समय पे सत्या और अनुज नहीं आए थे, तो दोनों डिसाइड करते हैं कि चलो हम दोनों ही खेल लेते हैं। तो दिशा कहती है हाँ चलो हम दोनों ही खेल लेते हैं। तो फिर aisha और दिशा गेम स्टार्ट करते हैं, दोनों बहुत अच्छे से खेलते हैं और दोनों जीत भी जाते हैं। फिर वो दोनों एक और गेम खेलते हैं। जब अनुज और सत्या गेम में आते थे तो कहीं ना कहीं aisha दिशा से खुल के बात नहीं कर पाती थी, लेकिन आज तो सिर्फ गेम में दिशा और aisha ही थे। तो aisha इस बात का फ़ायदा उठाती है, वो दिशा से उसके बारे में सब कुछ पूछती है। तो दिशा कहती है मैं मुंबई से हूँ और मैं बीस साल की हूँ। aisha को दिशा से बात करके अच्छा लगता है। फिर aisha दिशा से उसका नंबर पूछ लेती है। पहले तो वो घबराती है कि पता नहीं दिशा क्या रिएक्शन देगी, लेकिन दिशा तो कुछ नहीं बोलती, बल्कि वही aisha से उसका नंबर मांग लेती है और दोनों एक दूसरे को अपना नंबर दे देते हैं। दिशा का नंबर लेके aisha बहुत खुश हो जाती है और दोनों गेम ख़त्म करने के बाद कॉल पे बात करते हैं और कॉल पे बात करके दोनों को बहुत अच्छा लगता है। ऐसे ही बात करते करते कब दो तीन घंटे बीत जाते थे इन दोनों को खुद नहीं पता चलता था और इसी वजह से ये दोनों गेम्स भी खेलने नहीं जाते थे। और अनुज और सत्या सोचते थे आखिर इन दोनों को हुआ क्या है, ये दोनों आती क्यों नहीं है। अब अनुज और सत्या को कौन बताए कि आयशा और दिशा एक अलग ही गेम स्टार्ट करने वाले हैं। पहले पहले तो आयशा ही दिशा को पसंद करती थी और दिशा आयशा को सिर्फ एक दोस्त मानती थी, लेकिन दोनों में अब गहरी दोस्ती के साथ साथ दिशा आयशा को पसंद करने लगी थी क्योंकि आयशा का जो नेचर था वो बहुत अच्छा था, इसलिए दिशा उससे भी प्यार करने लगी थी। और एक दिन की बात है जब दोनों व्हाट्सएप पे चैट कर रहे थे तो आयशा बहुत हिम्मत करके दिशा को प्रपोज़ कर देती है। प्रपोज़ करने के बाद आयशा डर जाती है, वो सोचती है पता नहीं दिशा क्या रिप्लाई देगी, कहीं वो दोस्ती ना तोड़ दे। लेकिन कुछ देर के बाद दिशा का रिप्लाई आता है और वो भी रिप्लाई में उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है और वो भी लिख देती है I love you too. Disha की तरफ से आई लव you to का मैसेज देख के तो आयशा खुशी के मारे पागल ही हो जाती है। वो खुशी से नाचने लगती है, कूदने लगती है और उधर दिशा भी खुशी के मारे पागल हो रही थी क्योंकि वो भी आयशा को पसंद करती थी, लेकिन वो तो डरती थी आयशा की तरह। फिर दोनों तभी कॉल पे बात करते हैं और कॉल पे भी एक दूसरे को प्रपोज़ कर देते हैं और आई लव यू सुन के दोनों को बहुत अच्छा लगता है। और दोनों अब ऐसे ही रोज़ घंटों घंटों एक दूसरे से बात करते थे और इन दोनों ने तो अब गेम खेलना ही बंद कर दिया था। अब ये दोनों गेम ना खेल के एक दूसरे को टाइम देते थे। दोनों का जो रिश्ता था वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुका था। एक दिन आयशा बोलती है कि हम ऐसे लॉन्ग डिस्टेंस में कब तक रहेंगे, क्यों ना एक बार एक दूसरे को रियल में मिल लिया जाए और एक दूसरे को देख लिया जाए। तो दिशा कहती है हाँ क्यों नहीं। फिर ये दोनों मिलने का तारीख भी फिक्स कर लेते हैं और दिशा ही मुंबई से उड़ीसा जाती है आयशा से मिलने के लिए और वो मिल मिलन की जो घड़ी होती है वो भी आ जाती है। आयशा आज बहुत खुश थी क्योंकि जिससे वो प्यार करती है आज उसको वो रियल में देखने वाली है। और वो वक्त भी आ जाता है जब दिशा आयशा के सामने आ जाती है और आयशा जैसे ही दिशा को देखती है वो खुशी के मारे रोने लगती और आयशा को यकीन नहीं हो रहा था कि जिससे वो प्यार करती है आज वो उसके सामने है। फिर दिशा भी आयशा के पास जाती है, उसे गले लगा लेती है। दोनों की आंखों में खुशी के आंसू थे। दोनों इस समय बहुत खुश थे क्योंकि ये जो मोमेंट था वो बहुत ही बहुमूल्य था। और दिशा आयशा के गालों पे किस कर लेती है क्योंकि ये पब्लिक प्लेस था, होठों पे किस नहीं कर सकते थे। फिर दोनों ऐसे ही बहुत सारी बातें करते हैं और हाथ में हाथ डाल के इधर उधर घूमते हैं और बहुत जगह घूमने भी जाते हैं। और दिशा कहती है कि मैं इतनी जल्दी यहाँ से नहीं जाने वाली, मुझे तुम्हारे साथ बहुत सारी मेमोरीज कलेक्ट करनी है, मुझे तुम्हारे साथ बहुत टाइम स्पेंड करना है, इसलिए मैं यहाँ पे एक दो महीने रुकने वाली हूँ। ये सुन के तो आयशा फिर से खुश हो जाती है, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं होता। आयशा तो दिशा को कहती है कि तुम मेरे घर पे रुकना, लेकिन दिशा कहती है मैंने पहले ही एक महीने के लिए होटल बुक कर लिया। दिशा कहती है कि अब तुम मेरे पास इसी होटल में मिलने आना, दोनों बहुत मेमोरीज कलेक्ट करेंगे। तो आयशा कहती है हाँ दिशा, ये भी कोई कहने की बात है क्या। तो जिस दिन ये एक दूसरे से मिले थे उस दिन घूमते घूमते एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हुए रात हो जाती है। तो दिशा होटल चली जाती है और आयशा अपने घर। फिर अगले दिन आयशा बहुत एक्साइटेड थी दिशा से मिलने के लिए और तुरंत तैयार होकर दिशा के पास चली जाती है।
दिशा के होटल में। आयशा जब दिशा के रूम में जाती है तो दिशा तो पहले से ही तैयार थी, क्योंकि आज उससे कंट्रोल नहीं होने वाला था। आज वो सब कुछ करने वाली थी जिसका वेट वो इतने महीनों से कर रही थी। और आयशा भी कौन सा कंट्रोल करने वाली थी, वो तो जैसे ही दिशा को देखती है उस पर कूद पड़ती है, उसे किसियाँ करने लगती है और दोनों के बीच में भरपूर रोमांस होता है। दोनों एक दूसरे की कसर उतारते हैं और दोनों खूब ऐसे ही इंजॉय करते हैं। और अब तो इनका ऐसा रोज़ का होने लगा था, जब तक जब तक दिशा उड़ीसा में थी तब तक आयशा रोज़ दिशा से मिलती, रोज़ ये दोनों रोमांटिक बातें करते, एक दूसरे के साथ रोमांस करते और बाहर घूमने जाते। और अब तो इन दोनों का जो प्यार था वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुका था। दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते थे और दोनों ये डिसाइड करते हैं कि हम दोनों शादी कर लेंगे और दोनों ऐसे ही साथ रहेंगे। फिलहाल इन दोनों ने शादी तो नहीं की है, लेकिन अभी भी दोनों एक दूसरे के साथ हैं और बहुत खुश हैं। और ये एक दूसरे को कहते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हमेशा ही साथ रहेंगे और इन फ्यूचर शादी भी कर लेंगे। सो गाइस, आयशा और दिशा की लव स्टोरी यहीं तक थी। Thanks for watching. वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तब तक के लिए बाय, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट स्टोरी में। और हाँ, अगर आप इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन।